नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल के इस सीनेक्स फिन निफ्टी और उसके साथ साथ यूएसडी आईएनआर के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया था कि 19,219 पर 10 एम है और यहाँ पे इस डिप को बाय करना है और ये बाय हमें बेनिफिट भी देके गया। हालांकि इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ, सारा दिन फिर निफ्टी बड़े छोटे से दायरे में घूमती रही, उन्नीस दो सौ बीस से उन्नीस दो सौ पचास तक तीस पॉइंट घूमी। तीस पॉइंट के पीछे कितने, कितने पॉइंट मिलते हैं? सिर्फ पंद्रह। मतलब ले दे के हमें कोई खास प्रॉफिट इसमें नहीं हुआ, इतना तो ब्रोकेज में ही खर्च हो जाता है। मतलब फिर निफ्टी ने आज कोई मज़ा नहीं दिया, बिल्कुल ठंडी सी मार्केट रही। चलिए खैर, फिर भी हमें लॉस नहीं हुआ, यही सबसे अच्छी बात है। तो अब हम आगे आते हैं USD INR पर। USD INR में मैंने एक चीज़ आपको समझाई थी कि जैसे ये एरिया क्रॉस होगा 81.97 तो आपने बाय करना है रुपये को, और यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको देखिए कितना अच्छा प्रॉफिट हुआ, बिल्कुल बढ़िया प्रॉफिट हुआ है आपको। और अब क्या करना है, अब देखिए अब रुपये को सेल करना चाहिए और स्टॉप लॉस रखिए यही वाला जो इसने हाई लगाया है, और उसके बाद आपको नीचे इन लेवल्स पर टारगेट बुक करने 82.23, 82.14, 81.97, 81.86 और 81.68। ये आपका फाइनल टारगेट होना चाहिए। यहाँ पर फिर से आपने बाय करना है, यहाँ पर आपने सेल करना है, ओ यहाँ पे आपने सेल करना है और यहाँ पर आपने इसे बाय करना है। तो ये चीज़ का आपने ध्यान रखना है और बाय यहाँ पे करना है, ध्यान रखिए यहाँ पे। और इसके नीचे जो स्टॉप लॉस रखना है वो रखना है 81.50। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं फिन निफ्टी की ओर कि फिन निफ्टी में हमने आगे क्या देखिए। फिन निफ्टी में जैसा कि आपको हमेशा मैं बताता हूँ कि जहाँ टेन एम है वहाँ पे बाय करना है, और टेन एम के ऊपर फिन निफ्टी की क्लोजिंग देना ये काफ़ी अच्छा साइन है। और ऐसे सारा दिन लग रहा था कि जैसे ये शेडो बना रहा था कि कहीं फिन निफ्टी में वीकनेस ना आ जाए, और फिर भी उन्नीस दो सौ बाईस के ऊपर क्लोजिंग आई, ये एक बहुत अच्छी बात है। अब फिर से आप यही करना है कि उन्नीस दो सौ बाईस, nineteen thousand two twenty two, यहाँ पे इस, यहाँ पे इस डिप को आपने बाय करना है और स्टॉप लॉस रखना है उन्नीस एक सौ पचास, जो आज भी बड़ा कामयाब रहा। उसके बाद अगर उन्नीस जीरो पैंसठ तक कोई डिप आता है तो उसको भी आपने उस कॉल को बाय करना है, नाइनटीन थाउजेंड सी लेना, और उन्नीस एक सौ पचास से उन्नीस जीरो पैंसठ के बीच आप पुट भी ले सकते हैं, यहाँ पे आप पुट ले सकते हो और स्टॉप लॉस रखना है फिर उन्नीस दो सौ बाईस।
वो कब लेना है? जब मार्केट यहाँ पे आ जाए, इस एरिया में, इस एरिया में आए उन्नीस एक सौ पचास के नीचे नीचे, तब आपने पुट लेनी है और स्टॉप लॉस उन्नीस दो सौ बाईस का रखना है और फिर आपका टारगेट रहेगा उन्नीस जीरो पैंसठ, नाइनटीन थाउजेंड सिक्सटी फाइव। और जैसे ही यहाँ पे आए, इस एरिया में आए, पुट में प्रॉफिट बुक कर लेना है और यहाँ पर फिर आपने कॉल ले लेना। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। काफ़ी लिमिटेड दायरे में फिन निफ्टी चलती है, तभी इसमें ट्रेड करना भी काफ़ी सेफ रहता है। ये बैंक निफ्टी की तरह ऊपर नीचे इतना नहीं होती, पर इसमें ये है कि अगर बंदा बड़ा स्टडली, सेफली और ठंडे मन से इसमें ट्रेड करे तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे के भी जाती है, क्योंकि इसमें रिस्क कम है और प्रॉफिट ज़्यादा है। तो ये था हमारा फिन निफ्टी और USD INR के बारे में। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।